अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली।
और मैं हूं ज़ुबैर शारिक।
कैसे हैं जी आप सब लोग? ज़ुबैर आप कैसे हैं, कैसी तबीयत, सेहत कैसी है आपकी?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ ताहिरा, बेहतरीन हूँ, फर्स्ट क्लास हूँ, खुशबाश हूँ। आप सुनाएं, आपका क्या हाल है? आप ठीक हैं?
काफ़ी सा काफ़ी कुछ है, मतलब सुबह सवेरे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और हाँ।
बस काफ़ी कुछ हूँ। सुबह सुबह बंदा एनर्जेटिक होता है ना, तो सारी चीज़ें वो कहता है कि हाँ मैं हूँ, आज मेरा दिल बड़ा दिन जो है बड़ा बेहतरीन गुजरेगा और मैं बड़ी एनर्जी से काम करूँगा, अपने जो डिसाइडेड टास्क हैं वो मैं फुलफिल करूँगा।
हम्म
तो सुबह सुबह बंदे के अंदर फुल एनर्जी एनर्जी होती है, तो बस उसी हिसाब से मैंने आपको जवाब दिया है।
एनर्जी है। अच्छा, जैसे मैं अपने आखिरी सेगमेंट में आपसे सवाल करती हूँ, आज प्रोग्राम के स्टार्ट में मेरा दिल चाह रहा है एक सवाल करने का, तो इजाज़त है कोई सवाल कर सकती हूँ आपसे?
अ, सवाल बिल्कुल इजाज़त है आपको, ऑफ द कैमरा भी और ऑन द कैमरा भी, दोनों सूरतों में इजाज़त है सवाल करने की।
अच्छा, मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी, बल्कि आज दिल चाह रहा था कुछ मेरी इस किस्म की डिस्कशन करने का, तो मैंने कहा ज़ुबैर से पहले सवाल आगाज़ करते हैं इस बात का।
हम्म हम्म
क्या मुझे बताएं कि आप नसीहत करते हैं लोगों को, एडवाइस करते हैं? अगर आपको कहीं नज़र आए कोई शख्स कुछ गलती कर रहा है और आप जानते हैं कि भाई ये गलत है और या फिर ये यहाँ पे अगर ये करता तो ज़्यादा बेहतर होता है, इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस उसको भुगतने पड़ेंगे गलती के मामले में, तो आप उसको फौरी तौर पे गाइड करते हैं, उसको नसीहत करते हैं?
हम्म हाँ, नसीहत मैं ज़रूर करता हूँ, लेकिन एक हद तक नसीहत करता हूँ, मौके को देखकर और किसी इंसान की नेचर को समझते हुए नसीहत मैं करता हूँ।
हाँ, तो ये ये यही चीज़ जो है ना, ये हमारे लोगों में कम है कि लोग नसीहत करते हैं इस तरह से कि उसको शर्मिंदा भी कर देते हैं। यानी भरी महफिल में अगर किसी के किसी से कोई गलती हो जाए, बजाय इसके कि आप उसको साइड पे ले जाके अच्छे से तरीके से उसको समझाएं कि उस वो दूसरे लोगों के सामने शर्मिंदा ना हो, हम ये शायद इस चीज़ को बहुत पसंद करते हैं कि वहीं पे लोगों के दरमियान में उसको शर्मिंदा कर देते हैं कि तुमने ये किया या तुम ये झूठ बोल रहे हो या तुमने ये गलत काम किया, जिससे इस्लाह तो उसकी क्या होनी, वो बंदा ही वक्ती तौर पे शर्मिंदगी का सामना उसको करना पड़ता है। और बाद में काफ़ी ऐसे लोग होते हैं जो इस इस हवाले से बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। लोगों की अपनी अपनी नेचर होती है। सो नसीहत कीजिए मगर शर्मिंदा ना कीजिए। मकसद दस्तक देना होता है, दरवाज़ा तोड़ना नहीं। तो आज मैं चाह रही थी कि कुछ इस किस्म की बात हम प्रोग्राम के स्टार्ट में करें। सो वही बात के जैसे आप कह रहे थे कि गाइड ज़रूर करें लेकिन तरीके के साथ गाइड करें।
और हम इस चीज़ को हम अपने नेक्स्ट शो में डिस्कस करेंगे कि अगर किसी एक शख्स को आप नसीहत कर रहे हैं तन्हा जाके, एक दफ़ा नहीं, दो दफ़ा नहीं, दस दफ़ा, उसके बावजूद वो चीज़ महफिल में दोहरा रहा है, तो फिर उस पर क्या हिकमत अमली इख्तियार करनी चाहिए, इस चीज़ को हम नेक्स्ट शो में अपने डिस्कस करेंगे।
चलें, इस पे भी हम बात करेंगे ज़रूर।
तो हम चलते हैं आ, हमारे पहले सेगमेंट में, आज के अखबारात।
तो ज़ुबैर, पहली क्या खबर आज शेयर करने जा रहे हैं आप?
तो हमारी पहली खबर आज ये है, हमेशा से हम अपने आजकल तो मौसम ही मौसम हुआ हुआ है और जो आ, हमारे जनाब मोहतरम सूरज साहब हैं वो हम पे काफ़ी गुस्सा हैं और ठीक ठाक गर्मी बरसा रहे हैं।
बिल्कुल।
तो जी मौसम के हवाले से खबर है कि सूरज आग बरसाने लगा, धूप की शिद्दत से HeatWave का खदशा, झुलसा देने वाली धूप से जो हमारे मामूलात ज़िंदगी हैं वो मुतासर हैं। तो जो महकमा मौसमियात हैं उन्होंने कहा है गैर ज़रूरी सफ़र ना करें क्योंकि दर्जा हरारत छियालीस डिग्री तक रिकॉर्ड होने का ख़दशा है। तो सत्ताईस मई तक HeatWave बरकरार रहेगी। तो लोगों को सन स्ट्रोक हो रहे हैं, लोग बेहोश हो रहे हैं, निढाल हो रहे हैं।
बिल्कुल।
मैं कल का वाक़या मैं आपको बताता हूँ, बल्कि आप भी मुझसे शेयर कर रही थी कि हमारे ऑफिस में ही एक शख्स को आपने देखा कि वो heat stroke की वजह से बेहोश हो गया था और उसको फिर प्रिकॉशंस दी जा रही थी। तो गैर ज़रूरी सफ़र ना करें, घरों में रहें अपने, बहुत इमरजेंसी है तो आप सफ़र करें। और सफ़र करने का एक बड़ा ही अच्छा पैटर्न मैं आपको बताता हूँ। गाड़ी में जो लोग हैं वो तो एसी इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन मोटरसाइकिल में जाने वाले हजरात ताहिरा वो गीला कपड़ा लें, बर्फ़ वाला गीला कपड़ा, उस बर्फ़ वाले गीले कपड़े को अपने सर पे रखें और फिर हेलमेट पहनें। इससे आपके ना सर को ठंडक मिलती रहेगी, तो आपका जो सफ़र है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है उसमें आपको परेशानी नहीं होगी। तो ये हमारी तरफ से, मेरी और ताहिरा की तरफ से एक टोटका है, अगर आप इस पर अमल कर लें तो ये जो सख्त गर्मी है उसमें अगर आपका ज़रूरी सफ़र है और आपने मोटरसाइकिल पे जाना है या साइकिल पे जाना है तो वो आपका अच्छा गुजर जाएगा।
हाँ, और एक और बात कि अगर आपको गर्मी बहुत महसूस हो रही है तो पानी आपने फौरी तौर पे नहीं पीना, पानी को आहिस्ता आहिस्ता पिएँ, एकदम से पानी ना पिएँ, ये भी आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है।
और इसके साथ साथ मैं ये खबर देता चलूँ कि हमारा एयर क्वालिटी इंडेक्स आज भी बहुत ज़्यादा था, अनहेल्दी था, 198 यानी कि एक सौ अट्ठानवे रिकॉर्ड किया गया है।
हालांकि देखा जाए इतनी गर्मी में ए क्यू आई की वैल्यू इतनी ज़्यादा होनी नहीं चाहिए, लेकिन जी हम माशाल्लाह से कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन अपना किरदार अदा कर रहे हैं फ़िज़ाई आलूदगी को बढ़ाने में।
होनी नहीं चाहिए, लेकिन हम तो हम हैं <laughs> हम तो हम हम तो हम हैं, अपना किरदार अदा कर रहे हैं। हम आ, जो माहौल की आलूदगी है उसको बरकरार रखे हुए हैं, फसलों की बाकियात को आग लगाने से नहीं छोड़ते और ऐसी तमाम चीज़ें करते हैं जिससे धुआं प्रोड्यूस हो, जिसकी वजह से हमारा माहौल आलूदा होता है। तो ताहिरा, हमारी अगली खबर क्या है?
अगली खबर जी हम शेयर करेंगे कि अरकान कौमी और पंजाब असम्बली की मतलब तीन ख़वातीन थी जिन्होंने कल Punjab Safe Cities Authority का दौरा किया और इनमें कौन कौन शामिल थी यहाँ आपको बताते चलें। इस वक्त में M N A Shaista Parvez Malik, M N A Kiran Dar और एम पी ए कंवल लियाकत शामिल थी। इन्होंने पाकिस्तान के पहले वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का दौरा भी किया। वहाँ पे जी सी एम पंजाब साहिबा को बहुत अप्रिशिएट किया कि बीइंग अ वुमेन समझती हैं कि ख़वातीन के क्या मसाइल हैं। इस हवाले से जो उनके इनिशिएटिव हैं, पैनिक बटन की सूरत में वाईफाई, जो फ्री वाईफाई सर्विस दी गई है, इन सब का दौरा किया और बहुत ज़्यादा उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया सर्विस को देखते हुए। तो इस तरह से आना चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए इन तमाम कामों को और हम होपफुल हैं कि हम सी एम साहिबा और भी इस तरह के बहुत से इनिशिएटिव लेंगी जो ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि मर्द हज़रात या पूरी हमारी सोसाइटी के लिए बहुत ही मुफीद साबित होंगे। ज़ुबैर, अगली खबर आपके पास।
अगली खबर हमारे पास Punjab Safe City Authority की हमारे पास 24 घंटों की कारकर्दगी की रिपोर्ट है जो हम अपने डेली बेसिस अपने प्लेटफॉर्म पे शेयर करते हैं कि कॉल मौसूल हमारे पास जो हुई वन फाइव पे पिछले 24 घंटों में वो हुई उनसठ हज़ार तीन सौ नब्बे इमरजेंसी कॉल्स वन फाइव पे मौसूल हुई और उसके साथ साथ शहरियों को मुख्तलिफ केसेस में जो पुलिस ने मदद फराहम की वो पाँच हज़ार चार सौ इकसठ थी और उसके साथ साथ मशकूक सरगर्मियों की निशानदही जिसमें की गई, जिसमें SafeCity ने एक हज़ार पचासी जो है मशकूक सर, सरगर्मियों की उन्होंने निशानदेही की। फिर उसके साथ साथ वुमेन सेफ्टी ऐप से हमारे 18 ख़वातीन को मदद फराहम की गई। तो बार बार हम अपने प्लेटफॉर्म से बात शेयर करते हैं कि please download women safety app, ये ख़वातीन के लिए बहुत मुफीद और फ़ायदेमंद है, बहुत एक मौसर चीज़ है, इसको आप डाउनलोड करें, ये आप ही की सेफ्टी है। फिर उसके बाद हमारा जहाँ से शवाहिद दिए जाते हैं E DAC electronic data analysis centre, वहाँ से पिछले चौबीस घंटों में पंद्रह शवाहिद फराहम किए गए पुलिस को, जिसमें पुलिस को मदद हासिल हुई। जो जो जुर्म और जराइम थे, जो केसेस हमारे रूनमा हुए थे, उसमें पुलिस को मदद फराहम की गई।
बिल्कुल।
और उसके साथ साथ हमारा जो क्राइम स्टॉपर्स सर्विस है, जो जराइम की रोकथाम के लिए कोशां है, और इसके बारे में आ, मैं अपनी कॉलीग से कहूँगा ज़रा हमारे नाज़रीन को बताएंगे क्राइम स्टॉपर्स सर्विस क्या है।
ये बहुत ही एक अच्छा बिल्कुल इनिशिएटिव है।
ताहिरा प्लीज़ बताएं।
जराइम की जो खुफिया इतला है, अगर आपने अपना नाम और नंबर आप चाहते हैं कि डिस्क्लोज़ ना हो तो आप थ्रू क्राइम स्टॉपर सर्विस हमें इंफॉर्मेशन भेज भिजवा सकते हैं। अगर आप हमें कॉल करना चाहते हैं तो हमारा नंबर है zero double three safe city यानी zero double three seven two double three two four eight nine. Screen के नीचे भी आप देख रहे हैं कि नंबर डिस्प्ले होगा, आप इसको नोट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं बिना किसी खौफ के। आपकी आपका नाम नंबर दोनों चीज़ें डिस्क्लोज़ नहीं होंगी। इसी के साथ अगर आपके पास कोई एविडेंस है, यानी तस्वीर या वीडियो शवाहिद आपके पास मौजूद हैं, वो भी आप हमें शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें कहाँ शेयर कर सकते हैं? W W W dot P S C A dot G O P dot P K. So ये एविडेंस किस चीज़ के देने हैं, किस हवाले से आपने कॉल करनी है, कोई भी खुफिया इतला, यानी आप अपने आसपास देखते हैं बिजली पानी चोरी हो रही है, पतंगबाजी हो रही है, मनशियात का काम हो रहा है, जुए का अड्डा है, इस किस्म के जो खुफिया इतला है वो आप हमें इन नंबर्स पे, इस नंबर पे और इस वेबसाइट पे दे सकते हैं। और इसी के साथ साथ जो आपने हमें इमरजेंसी की सूरत में कॉल करनी है तो वो आपने हमें वन फाइव पे ही कॉल करनी है।
वन फाइव पे बिल्कुल करनी है। हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा?
बिल्कुल। अगली खबर हमारी जी एक बहुत ही हमारे लिए एजाज़ के बाद कोह पैमाई, चूँकि मुझे ख़ुद भी बज़ात ख़ुद बहुत पसंद है और एक बहुत एक मुश्किल काम है। हमारे कोह पैमा जी सरबाज खान ने माउंट एवरेस्ट बग़ैर ऑक्सीजन के सर कर ली और बग़ैर ऑक्सीजन सर करने वाले पाकिस्तान के दूसरे जो है वो कोह पैमा थे। और इसके साथ साथ बताती चलूँ कि सरबाज खान जो है वो बग़ैर ऑक्सीजन ग्यारह चोटियाँ सर करने वाले पाकिस्तान के पहले यानी वाहिद पाकिस्तानी हैं। ये हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात है और इनको हम कॉन्ग्रेचुलेशन भी बोलते हैं क्योंकि मुश्किल टास्क होता है, लेकिन जुनून अगर आपको किसी चीज़ का हो तो फिर आप वो जिसे कहते हैं कोई भी काम कर सकते हैं, सो आप पहाड़ भी सर कर सकते हैं।
बिल्कुल।
सो एक मोटिवेशन है उन तमाम लोगों के लिए जो कुछ करना चाहते हैं और उनको लगता है कि काम बहुत मुश्किल है। So nothing is impossible, everything is possible. बस आपको आप में हिम्मत होनी चाहिए, कुछ करने का जज्बा होना चाहिए, आपके पास सामने आपका गोल होना चाहिए। लाइफ में ना सबसे पहले आपने अपना गोल सेट करना है, आपको पता आपने करना क्या है, फिर उसके लिए एफर्ट करनी है और बाकी मामला अल्लाह पे छोड़ देने हैं। इंशाअल्लाह जी आप भी एक दिन अपना नाम ज़रूर मनवाएंगे दुनिया के सामने। ज़ुबैर, ये खबर आपके पास।
अगली खबर हमारे पास ये है क्रिकेट के शायकीन के लिए जो क्रिकेट देखना पसंद करते हैं, अपने फेवरेट स्टार्स को देखना पसंद करते हैं, तो उनके लिए खबर ये है कि पाकिस्तान और इंग्लैंड के माबैन चार मैचों की सीरीज़ का आगाज़ होने जा रहा है। दोनों टीमें आज लीड्स में पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में मद्द मुकाबल होंगी और इसके बाद इस सीरीज़ के बाद पाकिस्तान जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शमूलियत इख्तियार करेगा, जो कि बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट इवेंट है आईसीसी का, बहुत बड़ा इवेंट है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। देखते हैं कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की क्या कारकर्दगी रहती है, लेकिन उससे पहले इंग्लैंड जो कि खासी टफ टीम है, खासी बड़ी टीम है, अगर पाकिस्तान ने अपनी कारकर्दगी, जो कि हम हमेशा से दुआ गो होते हैं इनके लिए कि अपनी कारकर्दगी अच्छी दिखाएगी, तो अगर इंग्लैंड को शिकस्त दे सकी तो काफ़ी अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ, काफ़ी अच्छे मोराल के साथ वो वर्ल्ड कप में शमूलियत अख्तियार करेगी।
बिल्कुल, फिर मोटिवेट हो जाती है टीम, बिल्कुल।
तो
सो, इन इस सीरीज़ के लिए भी और वर्ल्ड कप के लिए भी, भी उनको हम बेस्ट ऑफ लक बोलते हैं और अच्छा अच्छा परफॉर्म करें अपनी, हम सबको आपकी अच्छी परफॉर्मेंस का इंतज़ार है।
बिल्कुल।
ऐसी खुशियाँ देते देते रहा करें ना हमें। और आखिर में जी सेगमेंट के आखिर में हम हमेशा जिक्र करते हैं गज़ा के हवाले से। गज़ा गज़ा पे जो इसराइल के वहशियाना हमले हैं, इसमें जी पचासी फ़लस्तीनी कल चौबीस घंटे में शहीद हुए और जो टोटल तादाद है वो पैंतीस हज़ार छः सौ सैंतालीस यानी थर्टी फाइव थाउजेंड को भी ये क्रॉस कर गई है शोहदा की तादाद, जिसमें बड़ी तादाद बच्चों और ख़वातीन और बच्चों की शामिल है। निहत्थे लोग जिनके पास अब खाने का कुछ नहीं है, उनके पास कोई मेडिसिन का कोई बंदोबस्त नहीं है। सो वही रिक्वेस्ट जो हमेशा करते हैं, करते रहेंगे जब तक ये मामला थम ना जाए। तमाम अदारे जो इंसाफ के अदारे हैं, जो बड़े अदारे हैं जिनको अल्लाह ने अथॉरिटी दी है, सो अपनी अथॉरिटी का सही इस्तेमाल करें और जंगबंदी हो, ये जंग का मामला ख़त्म हो जाना चाहिए। तो ये था जी हमारा पहला सेगमेंट। अब टाइम हो जाता है छोटी सी ब्रेक का, आपने रहना है हमारे साथ।
वेलकम बैक नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस तरह हमने अपने पहले सेगमेंट में हमारी पहली खबर मौसम के हवाले से जिक्र किया कि गर्मी की शिद्दत बहुत बढ़ गई है, HeatWave का खदशा है सत्ताईस मई तक, सन सन स्ट्रोक हो रहे हैं, लोग निढाल हो रहे हैं, बेहोश हो रहे हैं, डिहाइड्रेट हो रहे हैं। तो हमारा दूसरा सेगमेंट इसी के बारे में हमने कहा कि प्रॉपर सेगमेंट करें और हम मदऊ करें एक स्पेशलिस्ट को जो हमें बता सकें कि इस गर्म मौसम में क्या एहतियाती तदाबीर लेनी चाहिए, किस तरह से आपने इस सख्त मौसम का सामना करना है। तो इसी बारे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं DrArshadHumayun साहब, ये जनरल फिजिशियन हैं। आइए इनको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं और इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम sir.
वालेकुम सलाम जी।
Sir, very warm welcome to our show.
Thank you very much for inviting me here.
Thank you very much sir, pleasure sir.
Thank you.
Sir, जिस तरह से अभी इंट्रोडक्शन में बात कर रहे थे HeatWave के हवाले से, तो गर्मी की शिद्दत बढ़ रही है, HeatWave का ख़दशा है। सबसे पहले तो ये बताएं कि इसकी एहतियाती तदाबीर क्या है, किस तरह से हम इससे बच सकते हैं, इस मौसम मौसम की शिद्दत से ख़ुद को कैसे महफूज रख सकते हैं?
बहुत शुक्रिया जी ताहिरा और ज़ुबैर।
Thank you sir.
आपने फरमाया कि HeatWave का ख़दशा है, ख़दशा नहीं, HeatWave आ चुकी है।
Ji sir.
आ गई है।
जी सर।
उसकी रीज़न है कि अगर heat stroke हो रहे हैं तो heat stroke एक एक्सट्रीम स्टेज है हीट वेदर की।
जी सर।
देखिए नॉर्मल टेम्परेचर बॉडी का कितना है, थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड, और बाहर का टेम्परेचर कितना चल रहा है, forty two, forty two, forty three, forty six तक जाने का ख़तरा है।
जी सर। Forty three, forty two, और आज की खबर थी कि फोर्टी सिक्स तक जाने का खतरा है।
तो कुदरत ने जिस्म के अंदर एक ऐसी मकसद सलाहियत रखी है कि वो ख़ुद एक्लिमेटाइज करती है।
हाइपोथैलेमस एक सेंटर है हमारे ब्रेन में। हाइपोथैलेमस जो है वो हीट को रेगुलेट करता है, यानी किस तरह रेगुलेट करता है कि 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक वो टेम्परेचर बॉडी का रहना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगा तो वो जो सेंटर है वो रेगुलेट करके स्वेटिंग होगी और टेम्परेचर नॉर्मल हो जाएगा, कम हो जाएगा। और अगर मकसद है कि बाहर का टेम्परेचर इतना ज़्यादा है कि वो नहीं कर सकता, तो फिर क्या होगा कि वही टेम्परेचर जो बाहर का है वो आपके दिमाग के ऊपर भी वही टेम्परेचर होगा, आपके गुर्दे के ऊपर भी वही टेम्परेचर होगा, आपकी स्किन के ऊपर भी वही होगा और वो ख़तरा पैदा कर रहा होगा। ठीक है ना। एक नॉर्मल बॉडी का टेम्परेचर कुदरत ने बनाया है 37 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो 37 से अगर 42, 46 चले जाएगा तो आप देख लें ब्रेन की क्या सूरत हाल होगी।
अच्छा।
और उसमें ये कैफियत होती है जो आपने फरमाया ना, heat stroke जो है वो एक्सट्रीम स्टेज पे आ जाती है। उसमें ये होता है कि आपके ज़्यादा होने की वजह से एक तो कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है, बंदे जो है ना कंफ्यूज होना शुरू हो जाते हैं। उसके बाद उसमें बाज़ दफ़ा झटके लगने शुरू हो जाते हैं, अनकॉन्शियस हो जाती हैं। ये स्टेज जो है ख़ास तौर पर बहुत ख़तरनाक स्टेज में आ जाती है। स्किन के ऊपर अगर असरात हो रहे हैं तो स्किन जो है वो काम करना छोड़ देती है, स्वेटिंग ख़त्म, स्किन बर्न हो जाती है, ड्राई स्किन हो गई, वो भी ख़तरे की सूरत हाल है।
स्किन बर्न हो जाती है।
इसी तरह गुर्दे बहुत ज़्यादा जो रिस्क भी होते हैं वो हमारे गुर्दे इस इस मौसम में होते हैं।
गुर्दे होते हैं।
ज़रा सी ज़ाहिर है डिहाइड्रेशन हो रही होती है और डिहाइड्रेशन जो है वो गुर्दे के ऊपर टॉक्सिक इफेक्ट्स होते हैं, उसके फ़ौरन रीनल शट डाउन की शक्ल सूरत हाल बन जाती है। मैं ये बताऊं कि ये जो आपने कहा जो टेम्परेचर अगर ज़्यादा देर रहे ना 40, 42, 46 तक अगर जाता है तो उसमें विद इन 15 मिनट्स अगर heat stroke होती है, विद इन 15 मिनट्स डेथ का ख़तरा होता है, हो सकती है डेथ।
हम्म।
और ख़ासतौर पे बाहर हम जो काम कर रहे हैं, हम घरों के अंदर या या ऑफिस के अंदर तो हम एसी में बैठे हुए हैं, मौसम इतना नहीं है। जब बाहर निकलेंगे तो एक्लिमेटाइजेशन अगर कम होगी किसी की तो वो ज़्यादा वल्नरेबल होगा, वो ज़्यादा ख़तरे में होगा। हमने देखा है कि जो छोटी उम्र के बच्चे और जो बड़ी उम्र के लोग हैं, एक तो वो ख़तरे में हैं, उसके बाद वो लोग हैं जो किसी न किसी बीमारी में मुब्तला है, शुगर में हैं या गुर्दे की कोई बीमारी है या जिगर की कोई प्रॉब्लमें हैं या कोई इस तरह की कैफियत है, कोई भी क्रॉनिक इलनेस जो है, उन इलनेस की वजह से वो फिर जो टेम्परेचर थोड़ा सा भी बढ़ेगा ना तो वो उनके लिए नुकसानदेह होगा।
बुजुर्ग हैं हमारे,
राइट।
सही।
42, 42 से ज़्यादा गया तो वो काम खराब होगा।
अच्छा सर, ये heat stroke की इब्तिदाई अलामात क्या होती हैं कि क्या- मुझे अगर कुछ फील होने लगे तो मैं कहूँ यार ये अब बात इस तरफ जा रही है तो हो सकता है मुझे heat stroke हो जाए। सर इब्तिदाई अलामात पे ज़रा रोशनी डालें।
देख हाँ, देखें सिंपल सी बात है कि एक तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है बॉडी का, और बढ़ना शुरू हो जाए तो उसके साथ जिल्द के ऊपर खारिश शुरू हो जाती है, वॉमिटिंग शुरू हो जाती है।
फीवर भी सर होता है? फीवर टेम्परेचर बढ़ गया तो फीवर हो गया, ठीक है,
फीवर तो हो गया ना, टेम्परेचर बढ़ गया ना, तो उसके बाद वॉमिटिंग और डायरिया भी शुरू हो जाता है। तो उसके बाद से जब कैफियत होगी तो फिर कन्फ्यूजन की तरफ पेशेंट जाएगा, उसकी थिंकिंग डिस्टर्ब हो जाती है।
सर इसमें डायरिया भी हो जाता है?
डायरिया भी हो सकता है और वॉमिटिंग भी हो सकती है इसकी वजह से।
सही।
और और आजकल एक डायरिया की वायरल इलनेस भी फैली हुई है, जो कि अगर दोनों इकट्ठी हो जाएं तो फिर तो आप समझ लेंगे क्या सूरत हाल होगी। उधर से डायरिया वो वायरस की वजह से हो रहा है, दूसरा जो पानी की कमी हो गई, दूसरा जो आपका ये मसला हो रहा है heat stroke की वजह से।
heat stroke की वजह से हो रहा है,
और ऐसे लोग जो ख़ास तौर पे डायरिया में या किसी वॉमिटिंग में मुब्तला है, उनको ख़ास तौर पे बाहर निकलते वक्त पूरी एहतियाती तदाबीर जो अभी बताएंगे वो उनको फॉलो करते हुए बाहर निकलें, क्योंकि पानी की कमी जो है वो गुर्दे के लिए नाकाबिल बर्दाश्त है, वो उसके लिए बहुत एहतियात की ज़रूरत है।
सही।
तो जैसे आपने कहा कि डायरिया और जो अपना वॉमिटिंग है, ये केसेस आ रहे हैं हमारे पास आजकल, और विदाउट एनी रीज़न उनको डायरिया और वॉमिटिंग हो रही है, ठीक है ना।
सही, राइट सर।
विद इन मकसद है कि कुछ भी नहीं किया जी, तो पानी पिया तो वॉमिटिंग शुरू हो गई है, डायरिया। ये केसेस ऐसे हैं जो हमें उनको अपनी कस्टडी में लेके और उनको मैनेज करना चाहिए प्रॉपर, ताकि वो फर्दर जो एक्सट्रीम स्टेज है heat stroke की उसमें ना जाए, ठीक है ना।
सही।
लोगों के जहन में स्ट्रोक का लफ्ज़ है जैसे वो फालिज वुलिज वाली शुरू, इस तरह की नहीं होती है। Extreme stage of heat problem आप कह सकते हैं जिसमें कि ये होता है।
सर अभी जो सब सिम्टम्स बता रहे थे, अगर हमारे आसपास किसी शख्स को ऐसे कोई सिम्टम्स होते हुए हम देखें कि फौरी तौर पे अगर वो अनकॉन्शियस स्टेट में चला गया, बेहोश हो गया या कुछ ऐसा, तो क्या इब्तिदाई तौर पे हम उसको एड फराहम कर सकते हैं टिल डॉक्टर तक पहुंचाने तक?
देखिए जी, देखें बे सबसे पहले तो आप अगर धूप में लोग कोई काम कर रहे हैं, आप जा रहे हैं, आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि एक दूसरे के ऊपर नज़र रखें। नज़र आपने उसकी सेहत के ऊपर रखनी और चीज़ों के ऊपर नहीं रखनी।
सही। <laughs>
<laughs> वैसे तो SafeCity बड़ी नज़र रख रहा है माशाल्लाह, और जो भी इस तरह की, लेकिन नज़र आपने इस एंगल से रखनी है कि वो उसकी क्या उसमें तब्दीली आ रही है, उसकी सोच में, उसके काम में, उसके उसके उसकी गिर
सही।
ज़ाहिरी जो अपीयरेंस, बिल्कुल, हम्म,
गिर तो नहीं रहा, ज़ाहिर लुक तब्दील हो जाती, गिरने की सूरत हाल तो नहीं बन रही कि वो बंदा गिर रहा है या चक्कर खा रहा है। ऐसी कैफियत में हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उसको सायदार जगह में फौरी लेके जाएं, उसके ऊपर ठंडे पानी बर्फ़ की वो कर दें, टकोर कर दें, पानी बिल्कुल ऊपर गिरा दें उसके पानी अगर आपके पास है, लेकिन पानी गर्म नहीं होना चाहिए।
ठीक है,
आजकल जो पानी भी है टैंकियों टैंकियों से जो आ रहा है वो गर्म पानी आ रहा है, तो ये नहीं है कि उसको गर्म पानी ऊपर फेंक दे और नुकसानदेह करेंगे।
पानी भी सर टैंकियों से गर्म ही आ रहा है गर्मी की वजह से।
पानी ठंडा जो है वो होना चाहिए, घरों में भी मौजूद होना चाहिए।
सर ये आपने ना उसकी बचाव के बता दिया, मैं इसी तरफ ही आना चला वाला था। मेरा अगला सवाल भी ये था कि हीट स्ट्रोक से बचाव कैसे मुमकिन है? अब सर जिस तरह आप एक्सप्लेन कर रहे थे कि ठंडा पानी उस पर डाल दिया जाए, बर्फ़ की टकोर कर दी जाए, सर इससे हट के और क्या चीज़ें हैं जिससे बचाव मुमकिन है?
देखें बात ठीक है, हाँ हाँ, सबसे बड़ी अच्छी बात है बचाओ हमें पहले करना है।
जी sir.
Prevention is better than cure.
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 Prevention नहीं है तो कुछ भी नहीं है, प्रिवेंशन के ऊपर खर्चा भी कम है,
जी जी जी। जी जी।
हम्म।
जब बीमारी होगी खर्चा बढ़ गया, ठीक है ना, तो आप तो कम खर्चे की बात कर रहे हैं ना।
जी जी।
प्रिवेंशन में ये है कि ये जो जब आप बाहर निकल रहे हैं, घर से बाहर निकल रहे हैं, तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा कर लें।
जी सर।
अपने साथ एक एक लीटर पानी, उसमें एक ओ आर एस पैकेट उसमें डाल लें, लीमू भी डाल लें, ओ आर एस पैकेट डाल लें, लीमू डाल लें, बड़ी अच्छी बात है, दोनों मिक्स कर लें।
सर लीमू डाल लें, नींबू डालें, लीमू का लीमू, काला नमक।
आ, काले नमक में मैं इसलिए नहीं कहता हूँ कि बाज़ दफ़ा बाज़ लोग ब्लड प्रेशर के पेशेंट होते हैं या दूसरे, इसमें भी एहतियात की ज़रूरत है।
अच्छा, ब्लड प्रेशर के लिए नहीं है, ठीक है, सही।
अगर आप ओ आर एस भी डालते हैं, उसमें शुगर होती है ना, तो शुगर के पेशेंट ज़रा अवॉइड करते हैं, लेकिन हम सादा पानी कहते हैं, लेकिन बहुत बेहतर है।
जी सर।
आजकल लो आस्मोलर ओ आर एस आ रहा है, लो आस्मोलर उसको कहते हैं, वो आधे लीटर में एक पैकेट डालते हैं, छोटी बॉटल अगर आपने रखी है वो करें।
बिल्कुल।
उसके बाद पानी बार बार पिएँ, आप जा रहे हैं, कवर करें अपने सर के ऊपर कोई ना कोई गीला रुमाल रख लें, उसके ऊपर है, अगर बार मोटरसाइकिल पे हैं गीला रुमाल रखें और बार बार उसको चेंज करें, उसको पानी
राइट सर,
बार बार गीला करते रहें उसको।
पानी ठंडा करते रहें, गीला करते रहें, और वो सर पे आप हेलमेट के अंदर रख सकते हैं।
गीला कर लें, ठंडा कर लें।
पानी बार बार पिएँ, सायादार जगह जो ही मौका मिलता है सायादार जगह पे चले जाएँ, और अगर आपकी बॉडी के अंदर कोई तब्दीली नज़र आ रही है तो छोड़ दें सारा कुछ और मेडिकल केयर पे चले जाएँ।
राइट सर।
नज़दीकी क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाएँ, क्वालिफाइड डॉक्टर मैं कह रहा हूँ, दूसरे लोग जो हैं वो फौरी तौर पे वो ड्रिपों की तरफ चल जाते हैं, नुकसान
बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़।
जी जी।
करते हैं, तो वो फिर ये चीज़ है। दूसरा पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। फ्रूट आजकल बेहतरीन जो तरबूज़ है, और उससे उससे ये जो अगर आपने अपने आप को बचाना है तो तरबूज का इस्तेमाल ज़्यादा कर दें।
सर तरबूज से एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहूँगी कि ये सुनने में आता है और बल्कि तरबूज के बाद कि पानी नहीं पीना चाहिए, इस हवाले से बताएं कि तरबूज के कितने टाइम बाद आप पानी पी सकते हैं, इमीडिएटली पानी पीने के साइड इफ़ेक्ट्स क्या होंगे?
देखें ये ये एक मिथ है वैसे,
और सर इसके साथ एक और सर इसके साथ एक और चीज़ कि अगर आपने पानी पिया है तो उसके कितने टाइम बाद तरबूज खाना चाहिए?
नहीं ये मिथ है, कोई ऐसे मसला नहीं है।
कोई ऐसा मसला नहीं होता।
तरबूज खुद पानी है तो
ठीक है,
सही हो गया।
पानी क्यों नहीं पीना चाहिए? पी सकते हैं, लेकिन तरबूज के बाद पानी की ज़रूरत नहीं रहती।
सही।
अगर आप प्रॉपर यूज़ कर रहे हैं पानी का इस्तेमाल की उस तरह ना आपकी प्यास
सही।
ज़रूरत नहीं रहती ना, प्यास नहीं लगती।
प्यास भी बुझ जाएगी और आपको ज़रूरत नहीं रहेगी। एक नेचुरल
सर अगर महसूस हो तो पी लें, कोई मसला नहीं है।
उसका मसला नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपने इन्फेक्टेड वाटर पिया तो फिर तो ज़ाहिर होगा पानी ही इन्फेक्टेड है, जिसमें कोई जरासीम है, जिसमें कोई वायरस है, तो वो तो फिर नुकसान करेगा, तरबूज खाया हो या ना खाया हो।
ठीक है, सही।
और सर खरबूजे का भी ये हिसाब है,
हम्म।
खरबूजे का भी यही है, कोई ऐसी बात नहीं है उसमें।
कोई ऐसी बात नहीं है, पानी पिया जा सकता है पहले भी बाद में भी।
तो हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली ऐसी मिथ बन चुकी हुई हैं मैं एक मिथ और बताता हूँ कि वो मेरे पास आते हैं लोग तो वो कहते हैं जी इसका ब्लड प्रेशर बढ़ गया तो, तो हमने आ, वो कोल्ड ड्रिंक लेके ना वो ख़ास जो तो कोई भी ले लें सेवन उसमें मैंने हमने पानी डाल के पी लिया।
स्प्राइट उसमें पानी डाल दिया। पानी डाल के पी लिया।
अब ये बताएं मुझे कि ये किस हकीम किस डॉक्टर ने कहा है कि आप स्प्राइट में या सेवन अप में पानी डालें और पिला दें। सबसे पहले तो आपको यही नहीं पता कि वो ब्लड प्रेशर ज़्यादा है या कम है, पता ही नहीं है।
सही।
ये मिथ ऐसी बन चुकी हुई है, ऐसा सर दर्द भी होता है ना तो वो काम शुरू कर देते हैं।
ये सर ये नीम हकीम है हमारे जो ख़तरा जान।
तो सर किस
नीम हकीम बहुत अच्छा, साइंटिफिक अप्रोच बड़ी ज़रूरी है हर
नहीं सर
सही।
चीज़ में ना। आप मिथ भी है ना, मिथ को आप कम से कम किसी क्वालिफाइड बंदे से उसको क्लियर कर लें कि भाई
सर ये
कंसल्ट कर लें, बिल्कुल।
ये इसकी क्या है।
सर ये भी आपने ब्लड प्रेशर वाली बात की तो अगर मालूम है जैसे सपोज लो है ब्लड प्रेशर तब ये पानी कोल्ड ड्रिंक वाला टोटका या हाई है तब किस सूरत में या है ही नहीं एग्जिस्ट ही नहीं करता।
नहीं कोल्ड देखें बात सुने, नहीं नहीं आप आप सादा सादा जो लस्सी पी लें, चले कच्ची लस्सी नमक डालें, नमक ला दें,
कच्ची लस्सी या मीठी लस्सी वो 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 तो सर लोगों के लिए हो गई ना
नमक डालें लो की सूरत में।
हाँ वो लोगों के लिए होगी, लोगों को बढ़ाने के लिए होगी।
वो लोगों के लिए सर अगर हाई है अगर हाई है
अगर आइए सादा पानी, सिर्फ सादा पानी बेहतरीन चीज़ है, इससे अच्छी चीज़ ही कोई नहीं है।
सिर्फ सादा पानी। सर सादा पानी की कोई क्वांटिटी है एक गिलास दो गिलास आसानी से पी सकें
जितना पी सकें, जितना आसानी से पी सकें पानी पिएं, डायूरेसिस होगी तो आपका नमक बाहर आएगा, ठीक है ना।
सही।
मतलब अब
आजकल तो इलाज भी ऐसे आ गए हैं शुगर के मरीज़ों के कि उसमें नमक और शुगर जो है वो टैबलेट के ज़रिए वो निकाल देते हैं बाहर, थ्रू यूरिन बाहर निकल जाती है और आपकी शुगर भी कम हो जाती है, आपका ब्लड प्रेशर भी कम हो जाता है, बल्कि मोटापा भी कम हो जाता है।
मैं थ्रू यूरिन आपका बाहर आ जाए सही राइट सर पा,
सही है तो
ठीक है ना, तीन चीज़।
पानी सर सादा या ठंडा सर?
सादा पानी बेहतरीन, सादा ठंडा इसलिए ज़रूरी है कि आजकल जब अगर heat stroke से बचना है तो ठंडा पानी तो थोड़ा आपको
नहीं सर मैं नॉर्मल रूटीन में बात करूँ किसी का हाई ब्लड प्रेशर हो गया है तो सर वो सादा पानी पिए सादा पानी पिए कोई आ, कोई बात नहीं है।
सादा पानी पिए, उसमें ठंडे की कोई ऐसी नहीं है, सादा पानी घर में जो है वो पिएं, वो ज़्यादा बेहतर है।
अच्छा सर देखा भी जा रहा है कि लोग मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हो रहे हैं तो सर इस पर हीट heat stroke कैसे अंदर असरअंदाज हो रही है?
मुतअद्दिद जो अमराज में मुब्तला लोग हैं।
देखिए सबसे सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर बॉडी की कुव्वत मुदाफ़ियत कम है ना तो heat stroke भी इफ़ेक्ट करेगी और और heat stroke ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगी
जल्दी करेगी। मतलब इम्यून सिस्टम इसका स्ट्रांग नहीं है।
जिसका स्ट्रॉन्ग नहीं है। इसलिए तो कहते हैं ना बच्चों में और बूढ़ों में और ख़ासतौर पे ऐसे लोग जो किसी क्रॉनिक इलनेस में मुब्तला हैं, क्रॉनिक इलनेस मैंने बताई है सारी, टीबी है, डायबिटीज, शुगर है, आपका हार्ट का कोई प्रॉब्लम है, क्रॉनिक लिवर फेलियर है, किडनी फेलियर है, ये सारी कोई भी क्रॉनिक इलनेस है।
शुगर है। ठीक है।
अच्छा, एक रिसर्च आई है रिसेंटली कि जितनी भी क्रॉनिक इलनेसेस है उसमें डिप्रेशन होती है।
सही।
डिप्रेशन इटसेल्फ जो है वो बीमारी को बढ़ाती है, कोई भी बीमारी हो, यानी आप आप अपने आप को फेल समझ रहे होते हैं बीमारी के आगे। जब आप अपने अपनी आपकी कुव्वत इरादी इतनी नहीं होगी तो आप बीमारी आपको आपके ऊपर हावी हो जाएगी।
सही।
तो इसलिए सबसे ज़रूरी बात जो होती है ना, हम भी पेशेंट को हौसला देते हैं, इसलिए हौसला देते हैं कि वो फाइट कर सके बीमारी के साथ। तो ये बड़ा ज़रूरी है। आपने जो बात की ना कि ये क्या क्या ना नर्व्स को स्ट्रांग बड़ा ज़रूरी है हर चीज़ में।
अपने नर्व्स को स्ट्रॉन्ग करें। बिल्कुल।
आप देखें आपकी फाइट करने की कुव्वत तो होनी चाहिए ना।
बिल्कुल।
तो आपकी वो फाइट करने की कुव्वत ख़त्म हो जाती है तो कोई भी दुश्मन आपके ऊपर हावी हो जाएगा।
राइट सर।
सर ये इस गर्मी की जो शिद्दत है चूँकि बहुत ज़्यादा बढ़ गई हुई है, इसमें जो एक्सरसाइज का पैटर्न है इस हवाले से कुछ गाइड करेंगे जो पहले से मामूल हमने बनाया हुआ था उसमें भी कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है?
बिल्कुल ज़रूरत है। देखें, बात यह है कि एक्सरसाइज में स्वेटिंग ज़्यादा होती है और ऐसी वो भी आप ओपन धूप में ना करें। ख़ास तौर पे हमारी जो क्रिकेट गेम्स है वो धूप में आमतौर पे होती है और उसमें भी कर सकते हैं कवर, पानी का इस्तेमाल उसमें ज़्यादा कर लें, फ्लैबी हैट जो होते हैं वो यूज़ कर लें, गॉगल्स यूज़ कर रहे होते हैं, पानी का इस्तेमाल बार बार कर रहे होते हैं, गर्म ठंडा पानी ऊपर फेंक रहे होते हैं, ये चीज़ें आप कर सकते हैं। बाकी जो एक्सरसाइजेज जो आम तौर पे जो हम करते हैं तो वो शेडेड एरिया में कर लें, ऐसे वक्त औकात में करें, सुबह के टाइम पे कर लें, रात जो धूप जब कम होती है उस वक्त कर लें,
मतलब सूरज का जो टाइम ड्यूरेशन है उसमें अवॉइड करें आप।
उस उसमें अवॉइड कर लें।
ठीक है।
और बाकी जो टाइम
आ, सर प्रोग्राम के एंड में आप कोई पैगाम देना चाहें मैं नाजरीन को तो सर वो ज़रूर दीजिए
इस मौसम के हवाले से।
मैं समझता हूँ कि हमारे पास केसेस काफ़ी आ रहे हैं डायरिया वॉमिटिंग के और heat stroke के केसेस आ रहे हैं, तो मशवरा यही है लोगों से कि वो अपने आप को अपने किसी क्वालिफाइड डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करते रहें ताकि वो आपको सही मशवरा दें और उसमें आपकी सेहत का फ़ायदा है।
मौसम के हवाले से।
देखिए, ये सेहत की हिफाजत करना जो हम, हम हमारा फ़र्ज़ भी है और ये इबादत भी है, तो ये इबादत समझ के करें अपनी सेहत की हिफाजत।
राइट सर।
ये नहीं ये नहीं यार अल्लाह ताला ने बना दिया जिस्म तो अपने आप ही सारा कुछ होता रहेगा, ठीक हो जाएगा। अल्लाह ने हमें दिमाग भी दिया है और दिमाग के साथ आप सही सोच की तरफ जाएं।
Thank you so much sir, thank you so much. नाज़रीन, जैसा कि सर ने बहुत डिटेल में आपको बताया कि HeatWave के ख़दशात नहीं है, HeatWave आ चुकी हुई है और ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट मई तक इसका ख़दशा है कि इसकी टेम्परेचर चूँकि बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो heat stroke के केसेस आना शुरू हो गए हैं हॉस्पिटल्स में। तो हम सबकी दुआ है कि आप उनमें शामिल ना हो, सो अपना बहुत सा ख्याल रखें, कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएँ और रुक रुक के पानी पिएँ, अपनी सेहत का ख्याल रखें। हमें जो कि आपको आपकी बहुत फ़िक्र रहती है, आप खुश रहेंगे हम खुश रहेंगे। इसी बात पर लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, आप में रहना हमारे साथ। Welcome back नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देखते हैं देख रहे हैं जी प्रोग्राम गुड मॉर्निंग SafeCity और अब जी वक्त हुआ जाता है आखिरी सेगमेंट का जिसका नाम है दिलचस्पो अजीब। तो पहली खबर जो ज़ुबैर अपने नाज़रीन से हम शेयर करेंगे, ये एक सबक आमोज़ ख़बर भी है कि जिसमें जैसे बहुत से ऐसे ममालिक जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं जिनके बारे में हमेशा बात करते हैं कि जिनकी निशानी है कि यह ना सिर्फ वहाँ पे इंसानों के ह्यूमन राइट्स का इतना ख्याल रखा जाता है, उसी के साथ साथ वहाँ पे मौजूद जानवर, परिंदे, ऐसे हशरात जो मैमल्स हैं उनका उनके राइट्स का भी बहुत ख्याल रखा जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये एक हमारे लिए बड़ी सबक की बात है कि जो लोग अपने इन चीज़ सब इन जानवरों का ख्याल इतना रखते हैं तो वो इंसानों का कितना ख्याल रखते होंगे।
अच्छा।
सो इसी हवाले से खबर है कि जी न्यूजीलैंड में मुकामी बाशिंदों का वेल मछली जो है वो उसको इंसानों जैसे हकूक़ देने का मुतालबा।
सही।
सो वैसे देखा जाए तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है कि उन्होंने वेल के लिए जी कहा है कि इनको भी इंसानी इंसानों जैसे हकूक़ दिए जाएं।
वाकई इंटरेस्टिंग खबर है। इंसानों जैसे कूदी। अच्छा, इसकी कोई ख़ास वजह थी?
इसकी खा, ख़ास वजह यह है कि जी उनकी नस, वेल की नस्ल को चूँकि ख़तरात बहुत ज़्यादा हैं, उसकी नस्ल गुजरते वक्त के साथ कम होती जा रही है।
सही। हम्म।
सो इसके पेश नज़र वो वो चाहते हैं कि माहौल दोस्त इन्वायरमेंट हो, जो सेहत बख्श माहौल दिया जाए ताकि उनकी आबादी को जो कम होती जा रही है आलूदगी की वजह से, इस तरह के जो दरपेश मसाइल हैं उनको बचाया जा सके, उनको इस तरह के राइट्स देने चाहिए। इस हवाले से उनके जो ये जो माओरी बाशिंदे हैं न्यूजीलैंड के मुकामी बाशिंदे जो हैं वो उन्होंने ये रिक्वेस्ट की और इस हवाले से उनके जो बादशाह थे तोहितिया पोता पोता ताओ, अगर मैं गलत इसको प्रोनाउंस नहीं करी, तो उनकी जानिब से जुमेरात को इस बारे में ये बातचीत की गई और ये बयान दिया गया कि ये होना चाहिए। सो ये बहुत अच्छी चीज़ है और लेसन है हम सब लोगों के लिए कि अपने आस पास आप देखते हैं, चूँकि ये तो मौसम भी इस किस्म का है, जैसे डॉक्टर साहब ने भी जिक्र किया पिछले सेगमेंट कि आप अपना अपना ख्याल रखें, ख़ुद को गर्मी की शिद्दत से बचाएँ। इसी के साथ साथ अगर आप देखते हैं आस पास कहीं भी, सॉरी अपने आस पास कहीं भी कोई जानवर है, जैसे आप पानी रखते हैं, परिंदे आते हैं आजकल, उनको भी बहुत गर्मी का सामना करना पड़ता है, उनके लिए आप उनके पानी रखते हैं, कुछ खाने पीने के लिए रखते हैं। गली में कोई आप जानवर देखते हैं, कोई बिल्ली है, कोई कुत्ता है, उसको खाने पीने की कोई चीज़ डाल दें। सो चूँकि गर्मी उनको भी महसूस होती है, उनके लिए भी ख़तरा है। सो अपना ख्याल रखने के साथ साथ अपने आस पास मखलूक खुदा जो अल्लाह की मखलूक हैं, जो आप पर डिपेंडेंट हैं, उनका भी ख्याल रखें। हो सकता है कि किसी एक ऐसे काम की वजह से अल्लाह की ज़ात आपको बख्श दे। सो ऐसे नेक काम करते रहना चाहिए। ज़ुबैर से पूछते हैं क्या खबर आपसे शेयर करेंगे।
अगली खबर मेरे पास ये है जो हमेशा की तरह बहुत ही मेहनत करके बहुत ही कोशिश के साथ मैं खबर ढूंढ के लाता हूँ और अपने नाज़रीन को सुनाने के लिए बहुत ज़्यादा बेताब होता हूँ। अच्छा ताहिरा, आप सवाल का तो सिलसिला चलेगा, मुझसे करेंगी तो फिर मैं भी सवाल करूँगा।
मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में किया था ना, तो अब बदला तो पूरा होगा, मुझसे भी सवाल होगा।
मैं बिल्कुल हम प्रोग्राम के हाँ प्रोग्राम के एंड में मैं आपसे सवाल लाजमी करूँगा। अच्छा मुझे ये बताएं कि दुनिया का ऐसा कौन सा मुल्क है जहाँ पे गधों की डिमांड बहुत ज़्यादा है?
गधों की डिमांड बहुत ज़्यादा है।
यस, गधों की डिमांड बहुत ज़्यादा है। दुनिया में ऐसा कौन सा मुल्क है?
आ, गधे से ऐसा क्या ख़ास काम लिया जा सकता है? गधा तो बहुत काम का जानवर है।
गधा गधा नहीं, गधा गधा मैं जानवर गधे की बात कर रहा हूँ, लोग इंसानों को भी कहते हैं ना गधा।
हम्म। हाँ, और ये बहुत गलत बात है जो आप तब किसी को भी तशबीह दे देते हैं।
हाँ, ये इंसानों इंसानों वाला इंसानों वाला गधा नहीं, जानवरों वाला गधा, उसकी बहुत डिमांड है।
हाँ, आपको पता है कि, कि जान जो गधा है वो कितना कितना मुफीद, उससे कितने काम लिए जाते हैं, और बेचारा बिना किसी मेरा ख्याल है कुछ आवाज़ निकाले सारे काम करता है। तो, तो आपको गधों की कदर करनी चाहिए।
<laughs> तो
हम इंसानों से तो बेहतर हैं। आपसे बहुत से लोग मुझसे इस बात पे इख्तलाफ भी करेंगे, लेकिन वाकई हाँ आ, ये खैर कोई माइट भी पॉसिबल है कुछ जापान चीन टाइप ऐसा कंट्री क्योंकि यहाँ पे लोग बहुत ख्याल रखते हैं इन इन चीज़ों का।
ये कमेंट में बताइएगा आप। अच्छा मेरे सवाल का जवाब दे कि कौन सा ऐसा मुल्क है?
माइट भी पॉसिबल है मुझे I am not sure
तो आपने आपने दो मुल्क बोले और दो में से एक आपने जवाब ठीक दिया।
फिर चाइना ही होगा डेफिनेटली चाइना ही होगा।
चाइना चाइना। अच्छा इस, इसके इसके पीछे ना एक डिटेलिंग है। वो डिटेलिंग मैं अपने नाज़रीन से शेयर करता चलूँ। ये ये डिटेलिंग ही बड़ी दिलचस्प अजीब है कि हर साल चाइना के अंदर 59 लाख यानी कि उनसठ लाख गधों की डिमांड होती है।
हम्म।
उनसठ लाख गधे वहाँ पर हर साल चाहिए ही चाहिए। अब उसकी उसकी पीछे ख़ास वजह यह है कि वो उन गधों की खाल से, उन गधों को ज़िबा करके उनकी खाल से एक आपका मेडिसिन बनाते हैं जिसका नाम, जिस मेडिसिन का उन्होंने नाम नाम रखा है ई जॉय।
और ये किस लिए? आय हाय। अच्छा और ये किस पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होती है?
यस, ई जॉय। और ये हमारे ये बेसिकली मेडिसिन का नाम देते हैं ब्लड टॉनिक के लिए, ब्लड सर्कुलेशन के लिए, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए।
ये दवाई खानी होती है?
जी बिल्कुल, ये इसकी खाल का उस मेडिसिन में इस्तेमाल होता है।
अच्छा।
और उसके साथ साथ कई ब्यूटी प्रोडक्ट्स जो कि हमारी ख़वातीन लगाने की बड़ी शौकीन होती है, उसमें भी गधों की स्किन का इस्तेमाल किया जाता है और उससे और उससे और उससे ख़वातीन के जो चेहरे निखर जाते हैं, बहुत खूबसूरत हो जाते हैं।
आय हाय तो दिल ही ख़राब कर दिया आपने प्रोग्राम के एंड पे। सर ये भी एक सबक है सो अवॉइड करें आप नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा किया करें।
<laughs> तो तो इसलिए, और ये भी बताता चलूँ कि सबसे ज़्यादा जो गधे प्रोवाइड करता है चीन को वो अफ्रीका है।
अच्छा।
वो अफ्रीका से सबसे ज़्यादा गधे जाते हैं। तो आ, आप बहुत गदा गदा बहुत गदा बहुत गदा गदा हो गया।
मेरा ख्याल है बहुत गदा गदा हो गया अब प्रोग्राम के अख्ताम की तरफ़ चलते हैं।
लेकिन आप लोगों ने ये बड़ी ही मुझे इंटरेस्टिंग खबर लगी कि वो गधों से, और एक इजाफी में खबर दे दूं कि गधी के दूध से भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल होता है।
मतलब ज़ुबैर ने पूरी कोशिश की है आप तमाम ख़वातीन को खुदारा ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना छोड़ दें।
बिल्कुल बिल्कुल, और मैं मैं आपको ये बता दूं, बिल्कुल छोड़ दें आप ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना, गधी का दूध भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स के अंदर इस्तेमाल होता है। ये भी ये खबर है, ये भी मैंने कहा चलो गधे का जिक्र हो ही रहा है तो गधी क्यों पीछे रह जाए, गधी का भी हम जिक्र करेंगे इसके अंदर।
सो, हकूक़ सबको बराबर मिलने चाहिए।
तो आ, ये एक बड़ी हमारा इंटरेस्टिंग खबर थी जो मैंने अपने नाजरीन से शेयर की। अब आपने हमें कमेंट करके बताना है कि हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा, कैसा लगा कम।
और ये सेगमेंट स्पेशली आपको कैसा लगा आपने कमेंट कहाँ करना है? हमारा Twitter का अकाउंट है जी P S C S safe cities और हमारा फेसबुक का अकाउंट है Punjab Safe Cities.
इसके साथ साथ आप मुझे और ताहिरा को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। मिलेंगे एक नए शो के साथ, कुछ दिलचस्प अजीब खबरों के साथ, नए सेगमेंट्स के साथ, नए मेहमानों के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।